हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई, RUHS Rajasthan BSc nursing entrance exam की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू हो गई है। मेरे दोस्तों, RUHS यूनिवर्सिटी ने बीएससी नर्सिंग का ये जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है ये ठीक दो महीने पहले तेईस जुलाई को आयोजित करवाया था और इसकी अब काउंसलिंग की लिंक और सीट मैट्रिक्स आ चुका है। अब काउंसलिंग कब तक चलेगी और दूसरी बात, काउंसलिंग से पहले काउंसलिंग के बाद कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरी हैं, कैसे बनाने हैं, उन पर भी मैं अपडेट देने वाला हूं। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। बहुत ही कम समय में बहुत ही बड़ी जानकारी आपको मैं बताने वाला हूं। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे, यूजफुल लगे तो शेयर ज़रूर करिएगा और इस परिवार को, विजय परिवार को अपना सपोर्ट और प्यार ज़रूर दीजिएगा। तो देखिए बच्चों, हम सबसे पहले RUHS BSc nursing की जो वेबसाइट है उस पर चलते हैं और काउंसलिंग का शेड्यूल क्या है देखते हैं। देखिए बच्चों, जैसे ही हम बीएससी नर्सिंग के पोर्टल को ओपन कर रहे हैं तो ये देखिए आप, ये देखिएगा बच्चों, ये काउंसलिंग के लिए नोटिफिकेशन आ गया, गाइडलाइन आ गई और सीट मैट्रिक्स भी आ गया है। सबसे पहले बच्चों हम नोटिफिकेशन देखते हैं कि आखिरकार ये काउंसलिंग कब से कब तक चलेगी। तो देखिए बच्चों, ये जो काउंसलिंग है ये दोस्तों 28 सितंबर से 2 अक्टूबर तक चलेगी। 28 सितंबर से 2 अक्टूबर तक, यानी बच्चों आज से ही आप जो हैं चॉइस फिलिंग करवा सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, है ना। और काउंसलिंग की जो फीस है बच्चों वो पाँच सौ पचास रुपये है। तो ऑनलाइन फीस पे करने की डेट भी जो है दो अक्टूबर ही है। अब बच्चों कॉलेज आपको कौन सा मिला ये सीट अलॉटमेंट से पता चलेगा। तो सीट अलॉटमेंट कब आएगा? तो दो अक्टूबर के बाद आएगा, लेकिन डेट इन्होंने नहीं बताई है, डेट थोड़े दिनों के बाद बता देंगे। ओके, अब बच्चों देखिएगा, ये तो शेड्यूल है, दो अक्टूबर से पहले पहले आप स्टूडेंट जितने भी हैं आप रजिस्ट्रेशन करा लेना, है ना, काउंसलिंग के लिए इस वेबसाइट पे, और जो भी बेस्ट कॉलेज हैं उनकी चॉइस आप फिल कर लेना। ओके, अब देखिएगा हम वापस साइट पे जाना चाहेंगे। इस साइट पर बच्चों आपके सामने ये है सीट मैट्रिक्स। और बच्चों अगर आप काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपको यहां पर क्लिक करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन फॉर काउंसलिंग पर। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको आपका फॉर्म नंबर, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के लॉगिन करना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, बिल्कुल। इसके बाद में क्या करना है सर, देखिए जब आप इतना काम कर लेंगे तो इसके बाद में दोस्तों आगे आपके सामने जो आपकी डिटेल है, आपका नाम है, फादर नेम है, मोबाइल नंबर है, ट्वेल्थ का रिजल्ट है, ये सारी डिटेल आपको दिखेगी। और इनमें से कुछ डिटेल आप अपडेट भी कर पाएंगे। जब आप अपनी डिटेल अपडेट कर देंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद में आपको कॉलेज की चॉइस फिल करनी पड़ेगी। क्या करना पड़ेगा? कॉलेज की चॉइस आपको फिल करनी पड़ेगी। ठीक है, पाँच सौ पचास रुपये फीस कटवाने के बाद कॉलेज की चॉइस आपको भरनी पड़ेगी। कॉलेज की चॉइस जब आप भर दोगे बच्चों, ठीक है ना, तो इसके बाद में आपको चॉइस को सेव करना पड़ेगा। क्लियर है? बिल्कुल। इतना काम आपने कर लिया। अब बात आती है सीट मैट्रिक्स की कि सर चॉइस में कौन से कॉलेज भरेंगे, कितने कॉलेज है, उनमें कितनी सीटें हैं। देखो दोस्तों, ये ऑफिशियली सीट मैट्रिक्स आ गया है। देखो, देखें टोटल कॉलेज कितने हैं, आप देख सकते हो। Tentative seat matrix round first, तो BSc nursing first round counselling का सीट मैट्रिक्स आ चुका है RUHS का। तो देखिए बच्चों, काउंसलिंग भी इस बार काफी लेट शुरू हुई है बच्चों, क्योंकि आपको पता ही है तेईस जुलाई दो हज़ार तेईस को एग्जाम हुआ था और अब जाकर के ये काउंसलिंग शुरू हुई है। तो दो महीने से भी ज़्यादा का टाइम लगा है काउंसलिंग को स्टार्ट करने में। अब देखिएगा, ये आपके सामने बच्चों कॉलेज हैं, है ना। ये देखिए गवर्नमेंट कॉलेज है बच्चों आपके सामने, ये सारे गवर्नमेंट कॉलेज है। टोटल जो गवर्नमेंट कॉलेजों की संख्या है बच्चों वो है इस बार थर्टी नाइन। कितनी है बच्चों? थर्टी नाइन गवर्नमेंट कॉलेज है। और इसके नीचे अगर हम देखें तो ये फिर प्राइवेट कॉलेज है। देखो प्राइवेट कॉलेज में टोटल बच्चों पांच कॉलेज जो हैं वो आपके जो है गर्ल्स कॉलेज है। एक आप जैस, जैसे देखिए बिरला कॉलेज हो गया झुंझुनू का, बियानी कॉलेज जयपुर का, मेवाड़ कॉलेज चित्तौड़गढ़ का, श्री रतनलाल कॉलेज अजमेर का और सेंट फ्रांसिस हॉस्पिटल और कॉलेज अजमेर का। ये गर्ल्स कॉलेज है बच्चों, ये है प्राइवेट कॉलेज लेकिन ये गर्ल्स कॉलेज है।
जबकि इसके ऊपर के ये जो कॉलेज है आपके 39 तक, ये सारे गवर्नमेंट कॉलेज है। जैसे government college Kekri Ajmer, government college Udaipur, government college Tonk, इनके सामने सीटें भी है देखो आप। Tijara Alwar, Shri Ganganagar, government college Sirohi, government college Sikar, government college Sawai Madhopur, government college Rawat Bhata Chittorgarh, ये इस बार नया खुला है बच्चों। इसके बाद में यहाँ पे बच्चों जो कॉलेज की सीक्वेंस है ना, इसी सीक्वेंस में और इसी क्रम में कॉलेज आपको लिस्ट में अंदर देखने को मिलेंगे जब आप चॉइस फिलिंग करेंगे, है ना। फिर देखिए government college Karauli, government college Kota, government college Kumer Bharatpur, फिर लालसोट दौसा, नागौर, नाथ द्वारा राजसमंद, नावा नागौर, देखो ये नया खुला है नावा नागौर में। फिर आपका कॉलेज नीमा हेड़ा चित्तौड़गढ़, ये भी नया ओपन हुआ है। फिर government college Pali, government college Pratapgarh. इसके बाद में बच्चों और देखिएगा आप ऊपर से ही देख लेते हैं, RUHS college Jaipur, इसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज जयपुर। ये जो government college of nursing Jaipur है ना, ये आपका एसएमएस कॉलेज है बच्चों, जो नंबर दो पे है ये आपका एसएमएस कॉलेज है। इसके बाद में है गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर, ये आपका जेएलएन कॉलेज अजमेर है, टॉप कॉलेज है। Government college of nursing Alwar, government college Banswara, फिर बारा, बाड़मेर, भरतपुर, भीलवाड़ा, बीकानेर, ये आपका पीबीएम बीकानेर है बच्चों। फिर गवर्नमेंट कॉलेज बूंदी है, फिर चित्तौड़गढ़, चूरू, धौलपुर, डूंगरपुर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जालोर। इसके बाद बच्चों झुंझुनू, और यह है गवर्नमेंट कॉलेज जोधपुर, ये आपका एसएन कॉलेज जोधपुर है बच्चों। फिर आपका करौली, ये आपका पीबीएम कोटा है, है ना। तो ये इस तरह से आपके गवर्नमेंट कॉलेज है सारे, आपने देख ही लिए हैं, है ना। बिल्कुल, जैसे उदयपुर का कॉलेज है, जोधपुर का है, है ना, आपका जयपुर का है, बीकानेर का है, कोटा का है। ये कॉलेज ओल्ड कॉलेज है और अच्छे कॉलेज है बच्चों, है ना, बिल्कुल। तो ये तो आपके कॉलेज की लिस्ट हो गई। अब ये ऑफिशियल लिस्ट है बच्चों, ये किस तरह की लिस्ट है? ऑफिशियल लिस्ट है। जैसे ये गवर्नमेंट कॉलेज बीकानेर है, है ना, ये ऑफिशियल लिस्ट है कॉलेजों की। तो ये वो कॉलेज हैं जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं फर्स्ट राउंड में, ठीक है। अब देखिए एक दो कॉलेज हैं, ये माइनॉरिटी कॉलेज है बच्चों, इनमें आधी सीटें मुस्लिम स्टूडेंट के लिए रिजर्व है। आप देख सकते हैं, एक तो एसएन कॉलेज है, ये आपका गंगानगर में, और एक माई खदीजा कॉलेज है जोधपुर में, ठीक है बच्चों। इनकी आधी सीटें जो है माइनॉरिटी के लिए हैं और आधी सीटें जो है अदर स्टूडेंट के लिए हैं, है ना दोस्तों। यहाँ पे जो एसएन कॉलेज है इसमें सिख कम्युनिटी के लिए 50% सीट है और माई खदीजा में मुस्लिम कम्युनिटी के लिए, है ना, बिल्कुल। बाकी जो ये सीटें दिख रही है, ये सीटें बच्चों इतनी काउंसलिंग सीट है। ये कॉलेज है आपका जीनियस कॉलेज भीलवाड़ा, इस कॉलेज में दोस्तों मामला कोर्ट का है, कोर्ट में चल रहा है, तो इसलिए ऐसे कॉलेजों को भरने से पहले थोड़ा मेरे दोस्तों कॉलेज में पता कर लें, ठीक है ना। बिल्कुल। इस लिस्ट में इस बार कोर्ट वाला केवल एक ही कॉलेज है, तो आप ये भी सोचोगे कि सर टोटल कॉलेज फिर है कितने? टोटल कॉलेज बच्चों लगभग राजस्थान में 210 हैं, लेकिन फर्स्ट राउंड में 186 कॉलेज ही भाग ले रहे हैं। बाकी कुछ कोर्ट वाले कॉलेज हैं जिनका मामला कोर्ट में सीटों का चल रहा है, तो शायद वो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करेंगे। ओके बच्चों, बिल्कुल। चलो ये तो हो गई सीट मैट्रिक्स। इनमें से आपको कॉलेज भरना है, जो भी भरना है। पहले इस लिस्ट को पढ़ के फिर आप जो है कॉलेज चॉइस करेंगे। ओके, अब देखिए तो दोस्तों मैंने शेड्यूल आपको बता दिया, गाइडलाइन मैंने आपको बताई दी है, सीट मैट्रिक्स बता दी। अब हम बात करते हैं कि सर कौन कौन से डॉक्यूमेंट है जो चाहिएंगे काउंसलिंग के बाद। अब काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन दोस्तों 28 सितंबर से 2 अक्टूबर तक चलेगा, तो ये डेट आपको ज़्यादा याद रखनी है। 2 अक्टूबर के बाद आप कॉलेज की चॉइस नहीं भर पाओगे। ये डॉक्यूमेंट है बच्चों जो काउंसलिंग के समय तो नहीं चाहिए, लेकिन काउंसलिंग कंप्लीट होने के बाद जब कॉलेज में आप एडमिशन के लिए जाएंगे तो इन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, है ना। बिल्कुल। अब देखो ये सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिएंगे और प्रत्येक डॉक्यूमेंट की दो फोटोकॉपी चाहिएगी। सबसे पहले 10वीं की मार्कशीट, 12वीं की मार्कशीट, जाति प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए ईडब्ल्यूएस, जबकि जनरल कैटेगरी के बच्चों के लिए कोई कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह होता नहीं है, है ना। मूल निवास यानी डोमिसिल, टीसी, कैरेक्टर सर्टिफिकेट यानी सीसी, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, प्रव्रजन प्रमाण पत्र, चार पासपोर्ट साइज फोटो। इसके अलावा दोस्तों आपका आईडी कार्ड यानी आधार, है ना। इसके अलावा दो चीजें और भी हैं। क्या है सर? एक आपने RUHS का जो फॉर्म भरा था ना दोस्तों, उस फॉर्म की कॉपी भी चाहिएगी, और जो RUHS का रिजल्ट आया था उस रिजल्ट की कॉपी भी चाहिएगी, और RUHS का जो एग्जाम दिया था उस एडमिट कार्ड की कॉपी भी चाहिएगी। और अब जब आप काउंसलिंग करवाएंगे तो काउंसलिंग की जो स्लिप है ना बच्चों, वो भी एडमिशन के समय चाहिएगी। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल। और बच्चों एक बात बता दूं, जब आप काउंसलिंग करवा लेंगे तो 2 अक्टूबर के बाद शायद 3 अक्टूबर या 4 अक्टूबर को आप जो कॉलेज की चॉइस भरेंगे ना, तो इस कॉलेज की चॉइस का प्रिंट आउट भी निकलेगा, तो इसका प्रिंट आउट भी चाहिएगा, ठीक है। इसके अलावा बच्चों मेडिकल फिटनेस, मेडिकल फिटनेस अभी नहीं बनाना है, जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाए उसके एक या दो दिन में बन जाएगा। इसका फॉर्मेट मैं अभी दिखा देता हूं। इसके अलावा इसके अलावा एंटी रैगिंग, ये ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कॉलेज में बनेगा।
लेकिन इसके लिए आपको एंटी रैगिंग फॉर्म के दो या तीन फोटोकॉपी पास में रखनी है और 50 या 100 रुपए के स्टाम्प जब आप कॉलेज में जाते हो तो साथ में लेकर जाने हैं। अब इसके बाद है बॉन्ड सर्टिफिकेट। बॉन्ड सर्टिफिकेट भी बच्चों 500 रुपए के स्टाम्प पेपर पे बनाना पड़ेगा। इसका फॉर्मेट मैं आपको बता दूंगा, लेकिन यह भी तभी बनाना है जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाए, ठीक है ना। तो ये पूरे सिस्टम, ये डॉक्यूमेंट है, जब आप कॉलेज में एडमिशन लेने जाओगे तब इनकी जरूरत पड़ेगी, ध्यान रखिएगा, है ना। अभी काउंसलिंग करवाते समय कोई डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए, क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल। अभी तो आपके फॉर्म नंबर है, आपके चालान नंबर है, है ना, आपकी डेट ऑफ बर्थ है, इससे आपकी काउंसलिंग हो जाएगी, है ना, क्लियर। अब देखिएगा सर, ये जो गैप सर्टिफिकेट है ये किसको बनाना है? जिसने ट्वेल्थ जो है 2022 में, 2021 में, 20 में की है, उनको 100 रुपए के स्टाम्प पेपर पे एक गैप सर्टिफिकेट टाइप करवा के उसकी नोटेरी करवा करके और एडमिशन के समय देना पड़ेगा। मेडिकल फिटनेस बच्चों कुछ इस तरह का होता है। ये मैं Vijay Education के TELEGRAM पे और Vijay Education app के अंदर फ्लोरेंस बेच, जीत बेच, जिसमें भी आप जुड़े हुए हैं उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। ये दोस्तों गवर्नमेंट हॉस्पिटल के डॉक्टर से बनाना पड़ता है, है ना। जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाए उसके बाद आपको बनाना है। प्रत्येक जिला स्तर पे जो डॉक्टर होते हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल के वो बनाते हैं, वो इस पे सील लगाते हैं, है ना। बिल्कुल। ये स्टाम्प पेपर पे नहीं बनाना, सीधा इसी तरह के पेज पे प्रिंट लेना है, टाइप करा के प्रिंट ले लेना। यहाँ बच्चे का फोटो लगेगा और बाकी नीचे डॉक्टर की सील और साइन लगेगी। ओके। अब दोस्तों इसके बाद में ये एफिडेविट है, इसे बोलते हैं गैप सर्टिफिकेट, है ना। ये गैप सर्टिफिकेट इस फॉर्मेट में बनेगा, ये 50 या 100 रुपए के स्टाम्प पेपर पे बनेगा। ये सभी को नहीं बनाना है, जिनके गैप है उन्हीं को बनाना है। इसके बाद है एंटी रैगिंग, वो भी मैं आपको दिखा दूं। एंटी रैगिंग, एंटी रैगिंग जो है बच्चों कुछ इस तरह के फॉर्मेट पे होगा। यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत दिखा दूं आपको, कुछ इस तरह के फॉर्मेट पे होता है एंटी रैगिंग, है ना। तो ये भी फॉर्मेट मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। सारी चीजें मैं Vijay Education के TELEGRAM पर, Vijay Education के ऐप के ऊपर अवेलेबल करवा दूंगा। क्लियर है बच्चों? बिल्कुल। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, राजस्थान में RUHS university ने BSc NURSING एंट्रेंस एग्जाम की जो काउंसलिंग है वो शुरू कर दी है। तो जिन्होंने भी BSc NURSING का एंट्रेंस एग्जाम 23 जुलाई को दिया था, अब उनकी काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है, जिसकी लास्ट डेट है 2 अक्टूबर। ये फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग है, इसके बाद सेकंड राउंड, थर्ड राउंड भी होंगे।
इस फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में कौन भाग ले सकता है? कोई भी स्टूडेंट, अगर आपके एक नंबर है, दस नंबर है, पचास नंबर है, सौ नंबर है, कम या ज़्यादा नंबर है उससे फर्क नहीं पड़ता, आप काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन की फीस पाँच सौ पचास रुपये है। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। तो साथियों, आज के लिए इतना ही। और मैं जाते जाते ये कहूँगा कि आपका कोई भी भाई बहन रिश्तेदार RUHS BSc nursing entrance exam की तैयारी करना चाहता है तो आप उन्हें Vijay Education app में ऑनलाइन क्लासें चल रही है, Vijay Education app से उन्हें जोड़िए। हम Vijay Education app के अंदर RAJASTHAN BSc NURSING के लिए जीत बैच के द्वारा तैयारी करवा रहे हैं। जीत बैच में राजस्थान के बच्चे जुड़े हुए हैं और बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा की 2024 के लिए अभी से तैयारी शुरू कर चुके हैं। तो इसलिए कोई भी आपका भाई बंधु, कोई भी रिश्तेदार बहन, ठीक है, जो बीएससी नर्सिंग के टॉप से टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ना चाहते हैं, आप उन्हें विजय परिवार से जोड़िए। मैं पूरे भरोसे के साथ आपको ये कहना चाहूँगा कि हम बहुत मेहनत करवा रहे हैं बच्चों को। इस बार पूरे राजस्थान में जो टॉप टेन रैंक के अंदर बच्चे हैं वो अपने Vijay Education के हैं। जो पूरे राजस्थान में बीएससी नर्सिंग के अंदर फर्स्ट रैंक राहुल खत्री अपने Vijay Education के इसी जीत बैच में पढ़ता था। इसके अलावा सेकंड रैंक जो है आपके मिस्टर बाहुबली जो है वो भी आपके Vijay Education के जीत बैच से ही हैं। तो इसलिए मैं आपको ये चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ, वैसे पहले कई बार बता चुका हूँ, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि आप अगर विजय परिवार से जुड़ेंगे तो आपको खुद ब खुद पता लगेगा, आप डेमो क्लास देखेंगे आपको खुद ब खुद पता लगेगा। तो इसलिए इंडिया की जो टॉप इंस्टीट्यूट है बीएससी नर्सिंग की वो राजस्थान में है, इसमें कोई दो राय नहीं है। एम्स के बाद जो टॉप कॉलेज है वो राजस्थान में है। तो इसलिए आप विजय परिवार के साथ जुड़ के तैयारी करिए, खूब मेहनत करिए। और दूसरी बात, काउंसलिंग पर समय समय पे मैं अपडेट आपको देता रहूँगा। बेस्ट से बेस्ट कॉलेज चॉइस फिलिंग कैसे करें इस पर भी मैं अपडेट देता रहूँगा। और इसके अलावा जो बच्चे बीएससी नर्सिंग में एडमिशन ले चुके हैं या लेने वाले हैं, उनके लिए हमने BSc nursing first year first semester के लिए फ्लोरेंस बैच स्टार्ट किया है। आप उसमें जुड़ करके भी एना, फिजियो, साइको, सोशियो ये सब्जेक्ट भी आप पढ़ पाओगे। तो मेरे प्यारे साथियों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you.